Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज वीडियो स्टार्ट होने से पहले एक साइकोलॉजी पॉइंट के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो साइकोलॉजिकल पॉइंट यहाँ पे क्या है? काफ़ी सारे मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मैम हमारे पास तो कैपिटल बहुत छोटी है तो हम प्रॉफिटेबल कैसे बने, हमारे पास हम ज़्यादा पैसे लगा ही नहीं सकते, कैसे बने हम प्रॉफिटेबल। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपके पास हैवी कैपिटल हो तो ही आप जो है प्रॉफिटेबल बनेंगे। ऐसा आप अपने दिमाग से बिल्कुल ही निकाल दीजिए। ऐसा कुछ नहीं है कि आप जो है छोटी कैपिटल से भी आप अपना एक अच्छा profit बना सकते हैं, प्लस आप आपकी कैपिटल्स भी बढ़ा सकते हैं। तो इसीलिए मैं आज से, मैंने आज से एक नया रूल बनाया है कि मैं जो ट्रेड लेने वाली हूँ वो सिर्फ दिन की मैं दो ट्रेड लूँगी और उनमें मेरा जो एक ट्रेड में मेरा जो मैक्सिमम लॉस होने वाला है वो सिर्फ हज़ार रुपये का ही मैं रखने वाली हूँ। तो दो ट्रेड में मेरा कितने का लॉस हो जाएगा, अगर दोनों भी ट्रेड में मेरा लॉस होता है तो दो हज़ार का। और प्रॉफिट्स कितने होंगे, क्योंकि सबको पता है कि प्रॉफिटेबल बनने के लिए वन रेशो वन तो चाहिए ही होता है। तो वन रेशो वन से हम ज़्यादा कर लेंगे तो हम अपने आप प्रॉफिटेबल बन जाएंगे। और हमें क्या, तो इसीलिए मैं आपको ये चीज़ दिखाने वाली हूँ कि आप जो है बिग ज़्यादा कैपिटल यूज़ ना करके भी आप प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। और मैं मेरी जो क्वांटिटीज़ हैं इसी वजह से आज से ही कम करने वाली हूँ। क्या चीज़ें हैं जो प्रॉफिटेबल बनने के लिए ज़रूरी होती हैं? स्मॉल प्रॉफिट्स, कोई बात नहीं, profit तो हो रहा है ना, ज़रूरी नहीं है कि हमें बड़ा ही profit हो, लेकिन प्रॉफिटेबल बनने के लिए छोटा ही profit चलेगा। ब्रेक इवेंट्स कि भाई अपन ने ट्रेड ली तो सिर्फ कॉस्ट पे निकल गए, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि अपना लॉस तो हुआ ही नहीं है, कम से कम अपन को उससे कुछ सीखने को मिला है ट्रेड में अपन है तो। बिग प्रॉफिट्स, बड़े प्रॉफिट्स और स्मॉल लॉस। क्या ज़रूर, क्या है जो चीज़ हमारे पास नहीं होनी चाहिए वो है बड़े लॉस। तो हम देख लेते हैं वीडियो में। ये आप देख सकते हैं मैंने मेरे दिन की पहली ट्रेड जो है वो माइंडट्री में ली हुई है। जैसे कि मैंने आपको बताया उसी हिसाब से मैंने थर्टी ही क्वांटिटीज़ में ली है। ट्रेड लेने का रीज़न अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने जो है अपने दिन का जो इसने कल का जो इसने लो लगाया था उसको ब्रेक कर दिया है, इसी वजह से हमने इसमें ट्रेड ली है। तो ट्रेड लेने के बाद इसमें छोटा सा ही मेरा स्टॉप लॉस है, ज़्यादा का मैं इसमें मेरा रिस्क नहीं रखने वाली हूँ और मैं इसमें बड़ा ही profit लेने का ट्राई करूँगी। तो देखते हैं मार्केट हमें क्या दिखाता है। वेट करने वाले हैं हम, होल्ड करेंगे हमारी ट्रेड को। और यहाँ पे अभी जो हम कॉस्ट पे आ चुके हैं। आपने लॉस भी देखा इस ट्रेड में, लॉस देखने के पे भी मैंने मेरी ट्रेड एग्जिट नहीं की, जो कि आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग करते हैं। आपने ये भी देखा कि मैं कॉस्ट पे भी आ चुकी हूँ, फिर भी मैंने मेरी ट्रेड एग्जिट नहीं की है। क्यों? क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस है मैंने जो मेरी ट्रेड ली है वो मेरी काफ़ी अच्छे से मूव करेगी। तो यहाँ पे जो है मैं एस एल लगा देती हूँ। तो ये देख लीजिए, ये मेरा एस एल जो है वो फिर से मैं आपको लगाना सिखा रही हूँ, सीख लीजिए।
तो यहाँ पे फोर एट इलेवन की जगह यहाँ पे आएगा फोर नाइन इलेवन। तो मैं इसको दोबारा एक बार करेक्ट कर देती हूँ। और ये देख लीजिए, ये मैंने जो है करेक्ट कर दिया है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो हमने हमारा स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे लगा दिया है। तो इस चीज़ का ये चीज़ जो है वो यहाँ पे आपको सीखनी है कि आपको स्टॉप लॉस भी देख के ही लगाना है। जो गलती मेरे से आज हुई है वो तो ये है कि भाई मार्केट ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया कि हाँ आपका स्टॉप लॉस गलत है, आप देखिए। देखने के बाद मुझे पता लगा है। तो ये देख लीजिए, ये एक मिनट का चार्ट है, कैंडल जो मार्केट है वो मेरी साइड में अभी मूव नहीं कर रहा है। तो मैं मेरी ट्रेड को एग्जिट कर दूँ? क्यों करूँ भाई? मैं मेरे स्टॉप लॉस हिट होने का तो वेट करूँगी ना कि अगर ठीक है ट्रेड मेरे अपोजिट जा रही है तो भी स्टॉप लॉस हिट होने का वेट करेंगे, ट्रेड डायरेक्शन में है तो टारगेट हिट होने का वेट करेंगे। और यहाँ पे जो है हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया है। इस ट्रेड में मुझे लगभग पाँच सौ रुपये का लॉस हुआ है। तो ये देख लीजिए, मुझे एक और ट्रेड मिली, वो भी माइंट्री में ही मिली है। तो इस ट्रेड में जो है हमारा जो पाँच सौ रुपये का जो लॉस हुआ था वो भी पूरा रिकवर हो गया है, प्लस अभी हम प्रॉफिटेबल भी बन चुके हैं। और मैं आप लोगों की तरह जो गलतियाँ करते हो, जो बिगनर्स हैं वो जो गलतियाँ करते हैं कि वो अपने ट्रेड को एग्ज़िट कर देते हैं और फिर बस जो कम से कम शांति रहती है उनको कि ठीक है भाई अब कॉस्ट निकल गई अब बंद कर देते हैं। मैं ऐसा नहीं करने वाली हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मार्केट जो है बहुत ही अच्छा मेरे डायरेक्शन में मूव करेगा। तो मैं अपना जो टारगेट है उसका वेट करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने मेरे पहले ट्रेड में भी आपको बताया था स्टॉप लॉस का या फिर टारगेट का, दोनों में से किसी आपको दोनों का ही वेट करना है। अगर आपका स्टॉप लॉस हिट होता है तो भी, टारगेट हिट होता है तो भी। और देख लीजिए कितनी अच्छी जो है एक फॉल आई है। ये पाँच मिनट का चार्ट आप देख सकते हैं। मैंने आपको मेरे Telegram चैनल पे भी अपडेट किया था कि जो है मार्केट में आज एक फॉल आई माइंट्री में, फिर उसने थोड़ा सा कंसोलिडेशन दिखाया। कंसोलिडेशन दिखाने के बाद देखिए उसने ब्रेकआउट भी दे दिया है। और ब्रेकआउट के बाद देखिए अभी जो है ये स्टॉप लॉस ट्रेलिंग की हमें जगह भी दे देगा। अगर स्टॉप लॉस ट्रेल करने की जगह मिली तो मैं वो भी कर लूँगी यहाँ पे। ये आप एक मिनट के हिसाब से भी देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से जो है ये अपना मार्केट जो है बहुत अच्छे से मूव कर रहा है। कैंडल्स भी काफ़ी अच्छी बना रहा है। मैंने आपको रीजंस भी बता दिए हैं मेरे Telegram पे कि मैंने क्या देखते हुए मेरी ट्रेड ली है। मैं आपको यहाँ पे भी बता देती हूँ, देख लीजिए। फिर से हम कॉस्ट पे आ गए हैं और अब आप लोग पैनिक करेंगे। तो इस चीज़ में पैनिक करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट जो है वो मूव करेगा, अच्छे से मूव करेगा। यहाँ पे आप देखिए मार्केट ने ट्रायंगल बनाया, फेक ब्रेकआउट भी दिया, जिसमें से काफ़ियों का स्टॉप लॉस जो है वो हिट हुआ होगा, लेकिन उसके बाद मार्केट ने बिल्कुल एक अपने ट्रायंगल को फॉलो करते हुए ही डाउन साइड में ब्रेकआउट भी दे दिया है। और अभी आप देखिए हम कितने अच्छे एक प्रॉफिट में आ चुके हैं।
वन रेशो वन से हमारा ज़्यादा हो चुका है इसमें, और फिर भी मैंने मेरी ट्रेड एग्जिट नहीं की है। अब मैं अब यहाँ पे जो है लिमिट ऑर्डर लगाऊंगी। लिमिट ऑर्डर मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं लगा भी दिया है, और यहाँ पे हमारे जो लिमिट ऑर्डर है वो प्राइस आ चुका था लेकिन हिट नहीं हुआ है। तो देखते हैं हिट हो, होने का हम वेट करने वाले हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट में जो हमारे पॉइंट्स हैं वो ऊपर पंद्रह पॉइंट ऊपर हमारा जो है हिट हुआ है। वो कैसे हुआ है? क्योंकि मार्केट जो है उस प्राइस पे आया था लेकिन फिर भी हमारा टारगेट हिट नहीं हुआ, तो इसीलिए पंद्रह पॉइंट ऊपर हमारा जो यहाँ पे टारगेट है वो हिट हुआ। और आप यहाँ पे देखें तो फिर फोर्टी फाइव मिनट्स हमारी ट्रेड चली है। आप होल्डिंग पावर देख रहे हैं यहाँ पे। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि जो बिगनर्स हैं उनको पहले स्टॉक्स में ट्रेड करना चाहिए ताकि उनकी जो होल्डिंग पावर है वो बढ़े। और अभी आप लोग ये बोलेंगे कि मैम तो मार्केट फिर आपके डायरेक्शन में जा रहा है, आपने तो यहाँ पे गलत जो एग्जिट है वो कर दिया, तो वो चीज़ जो है वो अपन को अब दिख रही है, लेकिन अपन उससे पहले अपन ने क्या देखा, एक बहुत ही बड़ी रेड कैंडल बनी, तो अपना profit क्यों खोती। ये आप देख सकते हैं, ये मेरा Instagram चैनल है। Instagram चैनल पे मैंने आपके साथ काफ़ी सारे जो है एनालिसिस शेयर किए हुए हैं, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे थॉट्स भी शेयर किए हैं। जो इसका लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये Telegram चैनल भी आप देख सकते हैं। मैंने आपको काफ़ी सारे जो है आज स्टॉक्स बताए थे। मैंने आपको जुबिलेंट फूड वर्क्स बताया था, उसका मेरे को बताने की ज़रूरत है ही नहीं कि भाई कितना अच्छे से वो उसने मूव किया है। फिर यहाँ पे देख लीजिए, मैंने आपको माइंडट्री भी बताया था। मैंने उसके बाद आपसे जो है एक चार्ट भी शेयर किया था माइंडट्री का, कि मैंने आपको बताया था कि रीज़न आप देख लीजिए कि क्यों मैंने जो है यहाँ पे आपको ट्रेड बताई थी। तो इसीलिए मैं आपको बोलती हूँ कि आप मेरे Telegram और Instagram से Instagram और Telegram से जुड़े रहेंगे तो आपको पता लगता रहेगा कि मैं कौन-कौन से जो स्टॉक्स है वो आपको बताती हूँ। तो दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। So thank you and please subscribe my channel.